मुंबई के सीवडी में मामुली स्कूटर पार्किंग को लेकर हुए जगडे में दो लोगों की मौत हो गई घटना शीवडी के मुंसिपल चॉल नमबर 46 सीवडी क्रास रोट की है सोमवार रात एक बजे के आसपास इस चॉल में स्कूटर पार्किंग को लेकर शेक फैमिली और पटेल फैमिली में वाद विवाद हो गया जो बाद में मारपीट में बदल गया बताया जा रहा है शेक परिवार के लोगों ने पटेल फैमिली पर चॉपर से हमला कर दिया जिसमें शाहिद रजाक पटेल 22 साल, साहिद रजाक पटेल 16 साल और फी उर्फ अदनान पटेल 18 साल घायल हो गए तीनों को केम होस्पिटल में ले जाया गया जहां शाहिद पटेल की मौत हो गई दो लोग साहिल पटेल और अदनान पटेल की हालत नाजूप होने पर उन्हें एडमीट किया गया आज साहिल पटेल की मौत हो गई है इस तरह से इस मामले में दो लोगों की मौत हो गई और अदनान पटेल की हालत नाजूप बनी भी है रफी एहमत किदवई मार्क पुलिस ने शेक परिवार के चार लोगों पर जिनके नाम करीम यूसुफ शेक 35 साल, यूसुफ शेक 70 साल, मिनाश शेक 35 साल, महराज यूसुफ शेक 65 साल इन सभी पर IPC की धारा 302, 307, 506, 504, 34 लगाकर गिरफतार कर लिया है तो तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए प्रहार टाइस।